The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
So so, हमने ऑलरेडी बात करी है नॉर्मल angiography को, कन्वेंशनल angiography की। अब हम बात कर रहे हैं CT Coronary Angiography की। सो, एक CT Coronary Angiography मतलब कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफिकली एक हार्ट की खून की नसों की इमेज निकालना। ये एक इमेजिंग टेस्ट है। इसमें आपकी वो आर्टरीज के अंदर भी वापस सेम वे जैसे नॉर्मल angiography में एक कलरिंग एजेंट, कॉन्ट्रास्ट मटेरियल डाई डाला जाता है, वैसे ही इसमें भी डाला जाता है। CT Coronary Angiography में एक्सरे का इस्तेमाल होता है जिसमें इमेजेस ली जाती है, और नॉर्मल कन्वेंशनल angiography में एक्सरे फ्लोरोस्कोपिक वीडियोज लिए जाते हैं। यहाँ फर्क है वीडियोस और इमेजेस में। इमेजेस में आप एक हिलती हुए हार्ट की फोटो खींच रहे हो, रुके हुए चीज की फोटो खींचने में भी कई बार ब्लर हो जाता है, या तो हिलते हुए हार्ट की लेनी है। और वीडियोस में आप उसके थ्रू ब्लड जाते हुए वीडियो ले रहे हो। सो इसीलिए अगर कौन सा अच्छा बोलेंगे तो एक इमेज, हिलते हुए पर्सन की इमेज या उसका वीडियो, तो आप बताइए कौन सा अच्छा, सो कौन सा स्पेसिफिक। इसीलिए किसी भी एरिया में पूछा जाए, कभी भी पूछा जाए तो CT Coronary Angiography से कहीं गुना अच्छा होता है कन्वेंशनल angiography, नो डाउट। मगर ये भी बिल्कुल इंपॉर्टेंट अच्छा टेस्ट है, आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। दो चार इसके ड्रॉबैक्स है, दो चार इसके एडवांटेज है, तो उसके बारे में बात करते हैं। एक तो कि ये पावरफुल एक्सरे इस्तेमाल होता है, हार्ट की इमेजेस ली जाती है, नॉन इन्वेजिव है, आपको सुई नहीं लगती, मतलब सुई तो लगती है आपका, लेकिन अंदर कैथेटर नहीं जाता है, तो बाहर के बाहर ही आपके जहाँ पे सुई है वहीं के वहीं सुई में बहुत सारी डाई डाली जाती है, भर्र, पूरा का पूरा इतना बड़ा सुआ भर के, इतना बड़ा इंजेक्शन होता है ऐसा, और वो मशीन डालती है उसमें जूम, मतलब 200-300 एम एल डाई जाती है। सो इसमें जो कॉन्ट्रास्ट मटेरियल यूज होता है वो ज़्यादा होता है, लिटरली 5 या 10 गुना, 10 गुना ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट मटेरियल यूज होता है as compare to normal conventional coronary angiography. इसलिए किडनी पे रिस्क बढ़ जाता है। सो अगर आपकी किडनी नॉर्मल नहीं है तो सीटी कोरोनरी तो हो ही नहीं सकता, और, अ, इसलिए किडनी फंक्शन टेस्ट तो इसमें भी होगा, जैसे हमने, क्योंकि डाई का किडनी पे इफेक्ट होता है। अगर नॉर्मल coronary angiography करते हैं उसमें भी किडनी को देखना होता है, इसमें भी किडनी को देखना। तो kidney function is the first step. Second most important चीज जो इसमें ध्यान रखनी होती है वो दिल की धड़कन।
दिल की धड़कन अगर आपकी तेज है या आप घबरा घबरा गए, मान लो आप सीटी coronary angiography में जब आपको मशीन के अंदर लिया और कमरे के अंदर डाला, आप घबरा के ढगड़ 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 ढगड़, दिल की धड़कन आपकी नब्बे हो गई, सौ हो गई, एक सौ दस हो गई, तो क्या लगता है आपको एक साठ सत्तर पे धड़कने वाला दिल और एक एक सौ दस धड़कने वाला दिल, कौन सी चीज़ की इमेज अच्छी आएगी? ये इसकी इमेज तो और ब्लर हो जाएगी, है कि नहीं? सो दिल की धड़कन अगर आपकी सत्तर अस्सी से नीचे नहीं है, बल्कि सत्तर से नीचे नहीं है, तो इस सीटी coronary angiography करते ही नहीं है। जाओ दवाई खा के आओ। <laughs> जी हाँ, क्योंकि फोटो ही नहीं आएगी सही से, जितनी ब्लर होगी कुछ बता ही नहीं पाएगा इंसान, है कि नहीं? So there are some problems here, है ना। प्लस लेकिन क्यों की जाती है फिर भी सीटी coronary angiography भी खून की नसों में ब्लॉकेज और कैल्शियम डिपॉजिट चेक करने के लिए किया जाता है। अगर आपके टेस्ट में हार्ट के अंदर ब्लॉकेज निकलती है, डाउट भी निकलता है, तो आपको नॉर्मल coronary angiography करनी पड़ेगी, ठीक है। और इसमें भी रिस्क होता है ऑब्वियसली, आपको रेडिएशन हो रहा है, एक्सरे एक्सपोज हो रहा है जो उसमें भी हो रहा है, आपको डाई इस्तेमाल हो रहा है, डाई का किडनी पे रिस्क होता है, और साथ में आ, अगर कोई भी किसी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शंस हैं, वो डाई से एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं दोनों ही केसेस में। आपको प्रिपेयर करने के लिए अगेन किडनी फंक्शन टेस्ट किया जाता है। बारह तीन चार बारह घंटे तक आपको खाना नहीं दिया जाता, नहीं बारह घंटे फास्टिंग रखनी है, कपड़े वपड़े निकाल के गाउन पहनाया जाता है। प्रोसीजर से पहले आपका आ, देखा जाता है कि भी आपको बीटा ब्लॉकर दिया जाए ताकि धड़कन थोड़ी सी स्लो हो जाए, ताकि आपके हार्ट की क्लियर इमेज आए, तो बीटा ब्लॉकर्स ज़रूर दिए जाते हैं। और कभी-कभी नाइट्रोग्लिसरीन जैसी दवाएं वाइडन करने के लिए भी दी जाती है, जिससे कोरोनरी आर्टरीज थोड़ी-थोड़ी वाइड हो जाए। अगर आप किसी प्रकार के कॉन्ट्रास्ट एलर्जीज होती हैं तो फिर आपको एलर्जीज को लोअर करने की भी दवाई दी जाती है। ना इस प्रोसीजर में आपको अगेन जैसे मैंने कहा CT स्कैन वाली मशीन में डाला जाएगा और CT स्कैन करते हुए आपके अंदर एक मशीन के द्वारा डर दवाई जाएगी, सो आपको दवाई फील हो सकती है जाते हुए। और <clears throat> याद रखिए प्रोसीजर के बाद आप नॉर्मल एक्टिविटीज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है आपको, बस आपको यूरिन आता रहे ये ध्यान रखना है। बेस्ड ऑन द रिजल्ट आपके डॉक्टर आपको बताएंगे कि भी आपको हार्ट की कंडीशन है कि नहीं है। रिजल्ट में हमें दिख जाता है कि भाई कितना ब्लॉकेज है, एक अप्रॉक्सीमेट चीज़ CT coronary angiography three D image भी बन जाती है हार्ट की, थ्री डी इमेज में दिख जाता है भाई हार्ट का शेप साइज कैसा है, वो भी एक आइडिया मिल जाता है। हार्ट के अंदर एक कैल्शियम स्कोर पता चलता है। कैल्शियम तब डिपॉजिट होता है जब हार्ट के अंदर लॉन्ग टर्म डिजीज हो। अगर लॉन्ग टर्म इन्फ्लामेशन हो, लंबे समय में ब्लॉकेज हो रही हो, तो ब्लॉकेज वहां से टूट के आगे जाके ब्लॉक ना कर दे। याद रखिए खून की नसें एक ही साइज के पाइप नहीं होते हैं, जैसे आपके सारे जो पाइपलाइंस देखी होंगी आपने, खून की नसें होती हैं, पहले मोटी होती हैं, आगे जाके छोटी छोटी होती जाती हैं। तो अगर मोटी जगह पे ब्लॉकेज उसको आधा भी भर रहा है और वहां से टूट के आगे जाके पूरा बंद कर देगा, इसलिए शरीर उसमें कैल्शियम डिपॉजिट करता है ताकि वो वहां फिक्स हो जाए, हिले डुले ना, याद रखिए। So calcium deposit is your own process of of adjusting to it. तो कैल्शियम धीरे धीरे डिपॉजिट होता है, सालों में होता है। तो अगर लॉन्ग टर्म ब्लॉकेज धीरे धीरे हो रहा है तो कैल्शियम डिपॉजिट होगा। तो अगर आपका कैल्शियम डिपॉजिट ज़्यादा दिखेगा, पूरे हार्ट में कैल्शियम स्कोर ज़्यादा है, तो उससे पता चलता है कि यस, आपके अंदर ब्लॉकेज का रिस्क काफ़ी ज़्यादा है। सो, अगर आपका ब्लॉकेज है, रिगार्डलेस कैसा भी आपका ब्लॉकेज हो नहीं हो, आपको कुछ चीज़ें तो हमेशा करनी चाहिए। अपने बॉडी के अंदर रेगुलर एक्सरसाइज करिए, रेगुलर हेल्दी डाइट लीजिए, स्मोकिंग बंद करिए, हेल्दी वेट मेंटेन करिए, हेल्थ कंडीशंस, हेल्थ चेकअप्स और स्ट्रेस, इनको मैनेज करना ये आपका काम है, इंपॉर्टेंट काम है, जो जिसके बगैर आज नहीं तो कल ब्लॉकेज तो बनी जाएगी, बात ही खत्म है ना। प्लस एक डायग्नोसिस के लिए भी इट्स इंपॉर्टेंट कि आप रेगुलर ईसीजी, इको, टीएमटी कराते रहें। अगर टीएमटी पॉजिटिव का मतलब ही होता है सिग्निफिकेंट ब्लॉकेज हो सकता है, हो सकता है, right. So this is about coronary angiography as compare to normal conventional angiography. Conventional coronary angiography के बारे में हम बात कर चुके हैं। अगर आपने uh, नहीं देखा वो पार्ट तो फिर हम आप जाके देख लेना, बैक में कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा। और <clears throat> coronary angiography के बारे में जो जो हमने बताया है उसके बारे में भी याद रखना कि coronary angiography is much more specific. ऐसा भी कई बार होता है कि ct angiography में कभी ब्लॉकेज कम सा दिखता है, <clears throat> जस्ट बिकॉज हार्ट हिल रहा होता है, कभी कभी इमेजेस उतनी क्लियर नहीं आती और coronary angiography में ब्लॉकेज और ज़्यादा दिखने लग जाता है। सो ब्लॉकेज कई बार इसमें साठ परसेंट और उसमें नब्बे परसेंट निकल के आता है। सो ये डिफिकल्ट चीज़ है। तो सिम्टम्स बहुत ज़रूरी है, अगर सिम्टम्स हैं तो फिर coronary angiography ज़रूर करानी होनी हो, करनी चाहिए, कोई डरने वाली बात नहीं है उसमें। इट्स अ नॉर्मल प्रोसीजर <clears throat> जो पाँच या दस मिनट लगते हैं उसमें करने के लिए। उसके बाद अगर मान लीजिए स्टंट लगाना हो तो अलग बात हो जाती है। स्टंट लगाने वाली बात में थोड़ा समय लग जाता है, उसमें आधे एक घंटा लग जाता है। तो स्टंट लगाना angiography नहीं होता, वो एंजियोप्लास्टी होता है। एंजियोप्लास्टी में सिर्फ स्टंट नहीं होता, बलूनिंग भी होती है, स्टंट भी होता है, कभी-कभी क्लॉट थ्रोम्बोस, थ्रोम्बस है, क्लॉट है, उसको सक भी करा जा सकता है, थ्रोम्बोसक्शन भी होता है। So there are many things. और एक angiography सिर्फ इन इन पार्ट्स का नहीं होता, आर्टीरियोग्राफी जिसको कहते हैं, आर्टीरियोग्राम मतलब इसी तरीके से हम आ, दिल के जान दिल के अंदर आ, जाने वाली खून की नस को coronary angiogram, दिमाग में जाने वाली को सेरिब्रल एंजियोग्राम, आपके पैरों में जाने वाले को एक्सट्रीमिटी एंजियोग्राम, लेग्स या हाथ का एंजियोग्राम, और कई बार लंग्स को, फेफड़ों को जाने वाली को pulmonary angiogram, angiography, किडनी में जाने वाली को renal angiogram, आपके पेल्विक एंजियोग्राम, मेसेंट्रिक मतलब पेट के अंदर जो मेसेंट्री है उसमें जाने वाली को मेसेंट्रिक एंजियोग्राम, बड़ी वाली <coughs> <coughs> सॉरी, बड़ा आयोटा जो होता है, जो सबसे बड़ी खून की नस होती है, जो हार्ट से डायरेक्ट निकलती है, उसको भी चेक किया जा सकता है, उसको आयोटिक एंजियोग्राम भी कहते हैं। तो कभी उसमें प्रॉब्लम लग रही है, आयोटिक टीयर तो नहीं है, किडनी में खून जा रहा है नहीं जा रहा है, लंग्स में क्लॉट तो नहीं आ गया, तो अलग-अलग जगहों पे एंजियोग्राम किया जा सकता है। कॉन्सेप्ट सब सेम है, डाई डाला जाता है, सीटी किया जाता है, ct scan में दिख जाता है, या फिर सीटी, अ, फ्लोरोस्कोपी के थ्रू एक इमेज या वीडियो देख सकते हैं। सो ये सारी चीज़ें हैं जो आप देख सकते हैं एक एंजियोग्राम में। एंजियोग्राम में रिस्क भी सिमिलर होते हैं किडनी के ऊपर और, अ, हार्ट के ऊपर, अ, जैसा हमने आपको बता चुके हैं। So I hope you understand what is angiogram, what is arteriogram, what is other types of, uh, angiography, etcetera etcetera. So please do share, like, and if you have any questions पूछिए, हम बैठे हैं जवाब देने के लिए। Thank you so much, stay connected, stay healthy.